अगर आप एनडीए की तरफ से सिटिंग विधायक हैं तो सावधान हो जाइए, आपके क्षेत्र में भी सर्वे होंगे। अगर उस सर्वे में आप पास नहीं होते हैं तो टिकट आपका भी कट सकता है। नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं अखंड ज्योति। देखिए, भारतीय जनता पार्टी के अंदर भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करने के लिए एक के बाद एक कई बड़े फैसले लिए जा रहे हैं। चूंकि विधानसभा चुनाव नजदीक है और ऐसे में उससे पहले बीते लोकसभा चुनाव में जिस तरीके से परिणाम निकलकर सामने आए हैं, उसके बाद से कई बड़े-बड़े फैसले लिए जा रहे हैं। चूंकि आपको बता दें, भारतीय जनता पार्टी कई सीटें निकालने में सफल हो गई, हालांकि कई क्षेत्रों में भारी नुकसान का सामना करना पड़ा है और ऐसे में सीटें निकालने में तो जरूर सफल हो गए, लेकिन जिन क्षेत्रों से लीड नहीं कर पाई है भाजपा, वह लगातार निशान के घेरे पर चल रहे हैं। और ऐसे में भारतीय जनता पार्टी लगातार अब सर्वे कराने वाली है। चूंकि विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी अपने आप को मजबूत करना चाहती है। जो भारतीय जनता पार्टी, चाहे वो एनडीए के विधायक हो, जो कामकाज नहीं किए हैं, उनके लिए एक तरीके से बड़ी खबर है। चूंकि आपको बता दें, देखिए एनडीए के अंदर एक बड़ा सर्वे कराया जाएगा एनडीए की ओर से और ऐसे में क्षेत्र में लोग जाएंगे और यह पता करेंगे कि कामकाज कितना हुआ है, लोग कितने खुश हैं, कितने नाराज हैं, और यह किसी को पता नहीं चलेगा। लोगों के बीच लोग जाएंगे, दो चार लोग, और आपस में ही बातचीत करते नजर आएंगे और लोग पूछेंगे कि आपके क्षेत्र के विधायक जी कामकाज किए हैं, जो सरकारी कामकाज योजनाएं जो चलाई गई हैं सरकार की ओर से, वो आप तक पहुंचा है या नहीं। इन सभी चीजों का जानकारी लिया जाएगा क्षेत्र की जनता की ओर से। वह यहाँ पूछा जाएगा कि विधायक जी कितना काम करते हैं, विधायक जी के पास जाते हैं तो विधायक जी सुनते हैं या नहीं, तमाम चीज़ों की भी जानकारी ली जाएगी। और ऐसे में जो विधायक इस सर्वे में पास नहीं होते हैं उनका टिकट कट भी सकता है। क्योंकि केवल नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री मोदी जो है, उनके चेहरे पर केवल एक तरीके से उन्हें उम्मीदवार नहीं बना दिया जाएगा, बल्कि भारतीय जनता पार्टी अपने आप को Bihar में मजबूत बनाने के लिए कई बड़े फैसले ले रही है। लगातार एक के बाद एक कई बड़े फैसले हो रहे हैं। क्योंकि जिस तरीके से लोकसभा चुनाव के परिणाम निकलकर सामने आए और कई क्षेत्रों में, चाहे वो शाहाबाद, मगध के क्षेत्रों में भारतीय जनता पार्टी को भारी नुकसान पहुंचा है और ऐसे में उस नुकसान की भरपाई करने के लिए भारतीय जनता पार्टी लगातार कई बड़े फैसले ले रही है। और अब इसी कड़ी में विधानसभा चुनाव से पहले एक तरीके से एक बड़ा सर्वे जो है वह कराया जाएगा और उसमें क्या पता किया जाएगा कि जो कामकाज है वह उनके विधायक कितना किए हैं, उनका किस तरीके से क्षेत्र में रवैया रहा है, तमाम चीजों को लेकर जानकारी ली जाएगी। और ऐसे में विधानसभा चुनाव नजदीक है और उससे पहले सेमीफाइनल का मुकाबला जो है वह हो चुका है, चूंकि चार सीटों पर बेलागंज, इमामगंज, तरारी और चार सीटों पर जो उपचुनाव है वह संपन्न हो चुके हैं, मतदान संपन्न हुआ है, तेईस तारीख को मतगणना है और वहां परिणाम निकलकर सामने आएंगे। हालांकि इस बीच जो 2025 के लिए एक तरीके से बड़ी खबर के रूप में माना जा रहा है, सर्वे है वह कराया जाएगा और ऐसे में एनडीए के विधायकों के लिए एक तरीके से एक बड़ी खबर है। जो सिटिंग विधायक रहे हैं उनके लिए, चूंकि जो क्षेत्र में लगातार रहे हैं उनके लिए तो एक तरीके से अच्छी खबर है, जो कामकाज करते रहे उनके लिए अच्छी खबर है, और जो केवल चेहरे के नाम पर प्रधानमंत्री मोदी, अमित शाह, तमाम जो बड़े नेता है भारतीय जनता पार्टी के, उनके बदौलत अगर सीट निकालते रहे तो वो सावधान हो जाए, क्योंकि जिस तरीके से अब सर्वे कराए जाएंगे और भारतीय जनता पार्टी खुद को मजबूत बनाने के लिए एक तरीके से बड़ा फैसला जो ली है इस संदर्भ में वह हो सकता है, लिया जा सकता है। और ऐसे में जो सर्वे है वह कराया जा सकता है क्षेत्रों में और वह चीज़ देखना दिलचस्प होने वाला है कि दो हज़ार पच्चीस में क्या एक बार फिर से जो विधायक हैं उन्हें उम्मीदवार भारतीय जनता पार्टी फिर से बनाएगी या फिर कई लोगों का टिकट कट भी सकता है, यह देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है। तब तक के तमाम हर अपडेट को देखते रहने के लिए The India Top देखते रहें। धन्यवाद।